मैं सनातन के बारे में ये कहा, जो भी हमारे धर्म को सब प्रसाद मौर्य हों, उन्हें अपने बाप का पता नहीं है कि मैं किस बाप का हूँ, और ये कौन कहने वाला होता है? क्या यह राक्षस से पैदा हुआ है क्या? इसे अपने बाप का नहीं पता है क्या? रामचरित मानस पर सवाल उठा रहा है। हमारा कर्म ही प्रधान है। हिंदू है, सनातनी, हर इंसान सनातनी था।
नमस्कार, मैं शालिनी झा और आप देख रहे हैं Saugandh TV. जिस तरीके से हाल ही में स्वामी प्रसाद मौर्य जो समाजवादी पार्टी के नेता हैं, उन्होंने हिंदुओं के पवित्र ग्रंथ रामचरित मानस को लेकर टिप्पणी की थी, जिसके बाद विवाद काफी ज्यादा हुआ था। इसके बाद इन्होंने बागेश्वर धाम के जो सरकार पीठाधीश हैं यानी कि धीरेन्द्र शास्त्री, उनको लेकर एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर उनमें ताकत है, शक्ति है तो चीन का विध्वंस कर दिखाएं। हमारे साथ इस वक्त जो है एक देश की एक आम नागरिक मौजूद हैं जिन्हें सनातन धर्म के बारे में क्या कुछ पता है और क्या कहेंगे सर? पहले रामचरितमानस पर सवाल खड़ा किया था, अब तो बागेश्वर धाम पर सवाल खड़ा कर दिया। क्यों लग रहा है कि आपको भी लग रहा है कि बार बार वाकई में सनातन धर्म को टारगेट किया जा रहा है?
देखो, मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं सनातनी हूँ। मैं सनातन के बारे में ये कहा, जो भी हमारे धर्म को, चाहे मौर्य हो, केशव प्रसाद मौर्य हों, उन्हें अपने बाप का पता नहीं है कि मैं किस बाप का हूँ। ऐसे शब्द बोलते हैं रामचरित मानस पे, हमारे ग्रंथ पे, जो आज से तो बना हुआ नहीं है, सदियों से बना चला आ रहा है, प्रथा पर चली आ रही है।
हम्म।
जो जिस कुल में जन्म लिया है वो अपने कर्म को कर रहा है, और ये कौन कहने वाला होता है?
हम्म।
क्या यह राक्षस से पैदा हुआ है क्या? इसे अपने कुल और धर्म का नहीं पता है क्या? स्वामी प्रसाद मौर्य को कौन है ये बोलने वाला हमारे हिंदुओं के ग्रंथों के बारे में?
हम्म। तो आपको हाँ।
ऐसे को हम बहिष्कार करेंगे। और इसकी जात का और ये इसके धर्म का, ये कौन से धर्म से, कौन से कुल से, कौन सी जाति से, इसे अपनी जाति का पता नहीं है, इसे अपने बाप का नहीं पता है क्या, जो रामचरित मानस पर सवाल उठा रहा है?
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। लेकिन उन्होंने जिस तरीके से कहा है कि रामचरित मानस जो है वो उसमें जो कबीर दास ने जो पंक्तियां लिखी हैं वो गलत है, उसे बदलना चाहिए, तो आखिर अब क्यों याद आ रहा है? क्योंकि रामचरितमानस जो है वो काफी पुराना ग्रंथ है, तो ऐसे में क्या आपको लगता है कि पंक्तियां सही करना चाहिए या फिर उसका समर्थन हिंदू समाज करता है?
हिंदू समाज हमेशा अपने इस ग्रंथ का समर्थन करेगा, ना ऐसे नीचों का कोई सुनेगा, और ना ही हर जाति वर्ग का कोई भी हो, हिंदू है सनातन है, प्रत्येक आदमी कोई भी हिंदू हो, हिंदुओं के बारे में अगर ऐसा बोलेंगे कि जातिवाद का, वो तो राजनीति नैतिक है, ये तो अपने राजनीतिक रोटियां सेक रहे हैं, लोगों को गुमराह कर रहे हैं वोटों के चक्कर में कि तुम्हारी ये जात तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है, आज से हो रहा है कि हम तो सदियों से चले आ रहे हैं, हम किस कुल में जन्म लिया है, हम अपने कर्म को करेंगे, हम अपने कर्म पर रहेंगे, कर्म ही प्रधान है।
हम्म।
हमारे शास्त्र में ऐसा है, हम हरजन है तो हम अपने हरजन कर्म को करेंगे, हम धोबी हैं तो अपने कर्म को कर रहे हैं, हमारा कर्म ही प्रधान है। ऐसे लोगों के नीचों की बातों में थोड़ा ही आना है हम लोगों को, हिंदुओं को।
हम्म, हम्म।
ये तो नीच है।
लेकिन वो जातिवाद की भी बात करते हैं, कहते हैं कि दलित जो है वो कहीं ना कहीं ब्राह्मण से प्रताड़ित है, तो क्या आपको लगता है कि हिंदू समाज में भी जिसे कहा जाता है कि जहां पर तरह तरह की जातियां वहां पर भी बंटवारा है।
नहीं, ऐसा नहीं है। एक चीज बताइए, जब ग्रंथ की बात करें तो परशुराम जी थे, परशुराम जी ने कहा, क्या कहा था कि जन्म से लोग शूद्र होते हैं, मगर अपने कर्मों से जा, जातियां रखी जाती हैं। हम जो कर्म कर रहे हैं, जैसा कर रहे हैं, आज संतों की सुनो, संत है, संत संत किसी भी समाज का हो, अगर संत है तो हम चाहे ब्राह्मण हो, चाहे ठाकुर हो, चाहे वैश्य हो, हम उनके चरण स्पर्श कर सकते हैं, उनसे राय ले सकते हैं, उनको हम ईश्वर और परमात्मा की प्राप्ति देते हैं, क्योंकि संत है वो भगवान का भजन करते हैं, चाहे वो चाहे मेहतर के कुल से क्यों नहीं। स्वामी प्रसाद मौर्य, स्वामी प्रसाद मौर्य तो क्या अपने बाप का नहीं है? उसे ये पता नहीं है कि मैं कौन से धर्म में और कौन से कुल में जन्म लिया है।
तो ऐसे नेताओं को क्या कहेंगे जो केवल बार बार सनातन धर्म को ही टारगेट कर रहे हैं, राम मंदिर पर सवाल खड़ा करते हैं, अब तो बागेश्वर धाम की शक्तियों पर भी सवाल खड़ा कर रहे हैं। जिस बागेश्वर धाम की श्रद्धा जुड़ी हुई है लोगों से, जिस जिस बागेश्वर धाम को लोग इतना मानते हैं, क्या आप भी बागेश्वर धाम का समर्थन करते हैं?
भाई, मैं सभी संत और समाज को मैं मानता हूँ, क्योंकि संत हमारे देश में ऐसे ऐसे हुए हैं जिनकी आज हम प्रशंसा करें, गाथाएं सुनाएं तो कम है।
हाँ। हम्म। हम्म।
ऐसे ऐसे संत हुए हैं इस भारत देश में जो आज कह दें वही हो जाता है, क्योंकि तपस्या की है, तपस्या की संत शक्ति है।
हम्म। हम्म।
हमारी नारियां ऐसी ऐसी हुई हैं, माता अनुसुईया देखो, उनके अपने तप से, उनकी तपस्या से देखो स्वयं परमात्मा को उन्हें बालक रूप दे दिया था। तो ये कौन है?
हम्म।
हमारे हिंदू समाज में ऐसे ऐसे लोग हुए हैं।
हाँ, बागेश्वर धाम ने एक आखिरी सवाल कर लेती हूँ आपसे।
बागेश्वर
बागेश्वर धाम ने ये कहा था कि आ, अगर हिंदू राष्ट्र बन जाता है भारत तो मैं फिर अखंड भारत की मांग करता हूँ, तो क्या आप भी बागेश्वर धाम के समर्थन में हैं?
हाँ बिल्कुल है, हिंदू है, सनातनी है, हर इंसान सनातनी था, तो संतों का तो काम ही है अपने लोगों को, अपने धर्मों को, कर्म पे चलने वालों को ये सलाह देते हैं संत।
हाँ, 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 हम्म,
हमारे देश के संत ही तो इस सृष्टि को चला रहे हैं, ये मान लो संत नहीं हो तो विध्वंसी हो जाएगा।
हम्म, हाँ।
और ऐसे संतों के बारे में कोई हाँ करते हैं, करते हैं, बनना चाहिए, बिल्कुल बनना चाहिए।
तो अखंड भारत की मांग करते हैं आप भी? हाँ, हिंदू राष्ट्र बनना चाहिए। हाँ, क्यों लगता है हिंदू राष्ट्र बनना चाहिए?
इसलिए बनना चाहिए कि हिंदू लोग हर आदमी के, हर समाज के लिए प्रेम करता है।
हाँ,
ये नहीं है कि जैसे मुगल आए, मुगलों का शासन दिया, ऐसे ऐसे मुगल हुए अत्याचारी, उनके नाम रख दिया।
हम्म, हम्म, हम्म,
आज दिल्ली में देख लो क्या हो रहा है, प्रत्येक रोड है उनके नाम से रख दिए।
हम्म, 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 हम्म,
क्या औरंगजेब अच्छा आदमी था? है? ये कौन था? हिंदू था, मुगल था, राक्षस योनि में था ये, है, जिनने ऐसे ऐसे लोगों पर अत्याचार किया था, हिंदुओं की बहु बेटियों को पकड़ लेते थे अपने का, कार्यकाल में।
हम्म, जी, हाँ, हाँ, हाँ,
ऐसे ही लोगों का ये समर्थन कर रहे हैं अपने वोटों के चक्कर में कि ये लोग हमारे समर्थन में आ जाए, हिंदुओं में फूट डाल रहे हैं।
हाँ, हाँ, जी, हाँ,
हम चमार जाति थे तो ये थोड़ा ही है कि हमारा कर्म क्या है क्या नहीं है। हम सनातनी, हम सनातन रहेंगे।
हाँ। चलिए, आम नागरिक की राय थी जिस तरीके से स्वामी प्रसाद मौर्य ने बागेश्वर धाम को लेकर सवाल किया है। इनकी बात आपने सुनी, बड़ा ही खूबसूरत तरीके से इन्होंने, जो बड़ी खूबसूरत तरीके से इन्होंने अपनी पूरी बात को रखा है। वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है हमें जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल Saugandh TV को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और हाजिर होंगे एक नए मुद्दे और एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। कैमरा पर्सन पंचानन के साथ शालिनी झा, दिल्ली, Saugandh TV.
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।